हेलो स्टूडेंट्स तो उत्तराखंड में हम पूरा प्रजातियाँ पढ़ रहे हैं, ठीक है? तो आज हम पढ़ेंगे कोल जाति के बारे में। तो देखो, कोल को सर्वाधिक पूरा प्रजाति माना जाता है राज्य में। डबराल शिव प्रसाद डबराल जी के अनुसार कोल भाषा के प्रत्यय जैसे गाढ़, अभी भी गढ़वाल में गाढ़ गधेरे बोलते हैं ना, जो छोटी नदियों को तो गाढ़ जो प्रत्यय मिलता है वो कोलों के समय से ही प्रयुक्त हुआ माना जाता है। तो वर्तमान में भी इस शब्द का इस्तेमाल देखने को मिलता है, ठीक है। पूरा साहित्य में कोलों का वर्णन मुंड या सबर जाति के नाम से मिलता है। तो मुंड और सबर जो थे पहले वो कोल ही थे, ठीक है, पूरा साहित्य में। अब देखो कोल लोग जो हैं वो कैसे होते थे, है ना, देखने में नाटे, कृष्ण वर्ण, कृष्ण मतलब काले रंग के, चपटी नाक, मोटे होंठ और घुंघराले केश, ठीक है। तो ये इनकी शारीरिक संरचना होगी, बनावट। कोलों का जो मुख्य व्यवसाय था वो क्या था, कृषि, खेतीबाड़ी, है ना। तो अधिकांश पूरा प्रजातियों का व्यवसाय यही था। इनमें कुमार कुमारी गृह एक सामाजिक प्रथा थी, है ना। मतलब जो लड़का लड़की को एक घर में रख दिया जाता था ताकि उनके आपस में विचार मिले, तो इसे कुमार कुमारी गृह प्रथा कहते थे कोल में। कोल जो लोग थे वो तंत्र मंत्र में भी विश्वास रखते थे, है ना। इसके बाद आता है देखो खस। तो खस से भी काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है एक। तो खस से पहले देखो किरात थे, ठीक है, किरातों के बाद ये खस आए थे। राहुल सांकृत्यायन ने भी इसकी पुष्टि की है कि खस भूमि बनने से पहले उत्तराखंड में किरात भूमि थी। महाभारत, ठीक है, मनुस्मृति, मुद्रा राक्षस, बृहद संहिता जैसे बड़े ग्रंथों में भी खसों का वर्णन मिलता है, है ना। अभी भी जो गढ़वाल में रहते हैं लोग, तो जिन्हें खसिया कहा जाता है, तो माना जाता है वो खसी, खसों के ही, है ना, खस उनके पूर्वज हैं। इसके अलावा देखो जो प्रसिद्ध विद्वान है टॉलमी है, प्लिनी है, अल बरूनी ने भी अपने ग्रंथों में खसों का वर्णन किया है। अब देखो महाभारत के सभा पर्व में क्या वर्णन मिला है। अर्जुन ने खसों पर विजय प्राप्त की थी। खस जो लोग हैं युधिष्ठिर के राजसूय यज्ञ में उपस्थित हुए थे। पीपीली का स्वर्ण मतलब जो चींटियों से बनाया हुआ सोना होता है, ब्रह्म कमल और मधु भेंट किया था, यानी शहद, ठीक है। तो ये चीज़ें लेके खस लोग युधिष्ठिर के राजसूय यज्ञ में उपस्थित हुए थे। और जो खस लोग थे, बाद में कौरवों की ओर से युद्ध उन्होंने लड़ा था। तो कहा जाता है कि जब ये कौरवों की ओर से लड़े तो अर्जुन ने इन पर विजय प्राप्त कर ली थी। तो खसों को देखो पर्वतों पर निवास करने वाली जाति माना गया, इन्हें पाषाण योधी, है ना, जो युद्ध करने में माहिर है, बांस के वनों में निवास करने वाला कहा गया। जो राजशेखर कवि लेखक है प्रसिद्ध, तो उन्होंने अपनी पुस्तक काव्य मीमांसा में भी खसाधिपति, किसी खस राजा का नाम दिया है, किसी खसाधिपति का उल्लेख किया है, है ना, जो कि गुप्तकालीन था।
इतिहासकार हैं प्रसिद्ध डीसी सरकार, इन्होंने बताया कि जो खस कश्मीर में रहते थे, है ना, वहाँ पे खक कहते हैं, तो वो खक जो है खसी हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि देश के काफ़ी बड़े हिस्सों में खसों के रहने का प्रमाण मिला है। अब इनकी देखो शारीरिक संरचना खसों की क्या है, ये लंबे चौड़े थे, ठीक है, हष्ट पुष्ट थे, लंबी नाक थी, दाढ़ी मूछ, गेहूं रंग था, तो ये बाकी से अलग थे, है ना। और जीविका इनकी भी कृषि थी और पशुपालन, ठीक है। इनमें जो है जाति का भेद नहीं था। और पशु बलि, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है काफ़ी, है ना, पूछ लेते हैं किस पूरा जाति में पशु बलि प्रचलित थी, तो खसों में पशु बलि की प्रथा थी, ठीक है। इसके अलावा देखो इनकी कुछ महत्वपूर्ण सामाजिक प्रथाएं भी थी, जैसे घर जमाई, तो आप जानते हैं क्या होता है, खसों में यह प्रथा थी। फिर है जेठो प्रथा, संपत्ति में जो है बड़े भाई को छोटे भाइयों की अपेक्षा अधिक हिस्सा मिलता था, तो उसे जेठो बोलते थे। अगला है झटेला, कोई स्त्री यदि दूसरे से विवाह कर ले तो जो पहले पति से उत्पन्न पुत्र होगा उसे झटेला कहते थे, ठीक है। और लास्ट है टेकुआ, कोई विधवा वैध या अवैध रूप से किसी पुरुष को अपने घर में रख सकती थी इस प्रथा के अंतर्गत, तो ये टेकुआ हो गया, ठीक है। संतानों को संपत्ति में पूर्ण हिस्सा इसमें मिलता था। अब जो खसों में क्या था कि ये लोग अपनी ज्येष्ठ पुत्री को मंदिर में दान कर देते थे। इसे जैसे देवदासी की प्रथा होती है दक्षिण भारत में कि अपनी पुत्री को मंदिर में दे देना, तो ये प्रथा अब चलन में नहीं है, ठीक है। सरकार भी इसे अवैध मानती है, तो इसलिए ये बंद हो चुका है। खस लोग जो है नरसिंह की और नाग की पूजा करते हैं। इसके अलावा भूत प्रेत आत्मा पे विश्वास करते हैं और ग्राम देवता की भी इनमें विशेष मान्यता है, ठीक है। इसके बाद हम अगला टॉपिक पढ़ेंगे। धन्यवाद।